दोस्तों एक नंबर फॉल्ट में आ जाता है जो हम लोगों को ईओटी ओवरहेड क्रेन है, तो ईओटी ओवरहेड क्रेन में जो आपका MCCB लगा हुआ है तो ये 24 घंटा में, 10 मिनट में, 5 मिनट में, 20 मिनट में आपका ट्रिप हो रहा है। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? पहले आपको सोचना चाहिए कि जो आपका MCCB लगा हुआ रहता है ये आपका दो प्रोटेक्शन का काम करता है। एक होता है आपका शॉर्ट सर्किट, दूसरा होता है ओवरलोड। जब आप ईओटी ओवरहेड क्रेन में बहुत बढ़िया से शुरू से लेकर लास्ट तक चेक कर लिए हैं कि हमारा ना शॉर्ट सर्किट हो रहा है ना ओवरलोड हो रहा है, तो ये MCCB हमारा ट्रिप क्यों हो रहा है? अगर ट्रिप हो रहा है तो हमारा हर टाइम क्यों नहीं हो रहा है? कभी 24 घंटा चल जा रहा है, कभी 2 दिन भी बढ़िया चल रहा है, उसके बाद ट्रिप हो रहा है। तब आपको क्या क्या चेक करना है, पहले ये जो MCCB है, MCCB को बहुत अच्छा से चेक करना है, क्योंकि जो फॉल्ट के बारे में मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता रहा हूँ, ये फॉल्ट सॉल्व करने में आपका 2 दिन तक टाइम लग गया। समझ में बिल्कुल भी नहीं आ रहा था आखिर हो क्या रहा है। लास्ट में जब हम लोगों को समझ में आया कि चलो एक एक सामान चेंज करके देखते हैं आखिर हो क्या रहा है, तो पहले हम लोग क्या चेंज किए, पहले हम लोगों को डाउट था थर्मल ओवरलोड रिले में, थर्मल ओवरलोड रिले को चेंज किए, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ, वही सेम टू सेम प्रॉब्लम रहा। उसके बाद दोनों पावर कॉन्ट्रैक्टर भी चेंज किए, फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो उसके बाद लास्ट में ये MCCB के ऊपर बिल्कुल भी डाउट नहीं गया था और ना समझ पा रहे थे कि ये MCCB आपका ख़राब हो गया है। अगर MCCB ख़राब हो गया है, जब मैं बाल फोल्डर से चेक कर रहा था आपका ठीक बता रहा था, और जब आपका मोटर में लोड पड़ रहा था उसी टाइम MCCB आपका सिंगल फेज हो रहा था। अभी जब ये MCCB को पूरा ऊपर का दोनों स्क्रू खोल के देखे तब समझ में आया कि MCCB के अंदर में आपका सिंगल फेज हो रहा था, और इसके चलते आपका क्या हो रहा था, MCCB आपका बार बार ट्रिप हो रहा था। तो जब जब MCCB के अंदर में आपका सिंगल फेज हो रहा था तभी आपका MCCB ट्रिप हो रहा था। तो इस टाइप का अगर आपके पास फॉल्ट आए तो आपको भी MCCB को चेक करना है। और 2 नंबर में आ जाता है क्या कि जो पावर कॉन्ट्रैक्टर आपका लगा हुआ है, चाहे आपका मेन Hoist का हो, एलटी का हो या सीटी का हो, जब आप देख रहे हैं कि MCCB लगा हुआ है या MCB लगा हुआ है या कोई कोई जगह में SFU लगा हुआ है, कभी-कभी क्या होता है एक फ्यूज कट जाता है, दोनों फ्यूज आपका सही रहता है, तो उस टाइम भी आपको चेक करना है कि आखिर हमारा सिंगल फेज कहाँ से हो रहा है, हमारा पावर कॉन्ट्रैक्टर के पास से हो रहा है या थर्मल ओवरलोड रिले के पास से हो रहा है MCCB ट्रिप होने का मतलब है कि आपका ज़्यादातर ये पैनल में फॉल्ट रहेगा, और नहीं तो जो ईओटी ओवरहेड क्रेन है, जो आपका केबल ट्रॉली रहता है, केबल ट्रॉली में ही प्रॉब्लम रहेगा। सिंगल फेज बहुत टाइप का होता है। एक बार सिंगल फेज होता है कि आपका मोटर बिल्कुल घूमता ही नहीं है, तो उस प्रॉब्लम को बहुत जल्दी सॉल्व किया जाता है। लेकिन जब आपका 24 घंटा, 36 घंटा, कभी-कभी 7 दिन बाद एक बार ट्रिप हो जाता है। एक बार उठाए, उठाने के बाद फिर 15 मिनट बाद आपका ट्रिप हो गया, तो कितना बार नीचे से ऊपर अप डाउन करेंगे, तो इसका तो सॉल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। इसीलिए आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत अच्छा से समझा रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, practical express technician Tapan YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज कुछ नया सीखते हैं दोस्तों। 3 नंबर फॉल्ट में हमारा आ जाता है, तो ज़्यादातर देखिएगा जो आपका ईओटी ओवरहेड क्रेन रहता है, तो इसमें आपका एक रिवर्स का और एक फॉरवर्ड का कॉन्ट्रैक्टर रहता है। तो ये दोनों कॉन्ट्रैक्टर में क्या होता है, कभी-कभी दोनों कॉन्ट्रैक्टर आपको चिपक जाता है। एक बार अगर दोनों कॉन्ट्रैक्टर आपका ऑन हो गया और देख ले कि ये जो तीन तीन किट रहता है आपका कॉन्ट्रैक्टर के अंदर में, एक किट दूसरे के साथ सट गया, मतलब एकदम चिपक के बैठ गया, तो उस टाइम ये जो दोनों पावर कॉन्ट्रैक्टर है, इसमें अगर आप बिल्कुल नया किट लगा दीजिएगा, नया सब कुछ कर दीजिएगा, उसके बाद भी देखिएगा कि एक दिन या दो दिन बाद सेम टू सेम वही सेम प्रॉब्लम आएगा। तो उस टाइम आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। बहुत सा कंपनी में क्या होता है कि सामान का दिक्कत रहता है, लेकिन सामान का दिक्कत भी रहेगा तो रेजिस्टेंस के लिए भी आपका तीन गो कॉन्ट्रैक्टर रहता है। अगर आपका सेम टू सेम लगा हुआ है तो ये दोनों कॉन्ट्रैक्टर को आपको खोल के रेजिस्टेंस में कर देना है, और रेजिस्टेंस में से जो दो गो पावर कॉन्ट्रैक्टर के लिए आप लगाइएगा, मतलब एक नंबर या दो नंबर, दो गो रेजिस्टेंस कॉन्ट्रैक्टर खोल के ही लगाना है इस जगह में। तो जब भी इस टाइप का प्रॉब्लम आएगा, दोनों पावर कॉन्ट्रैक्टर आपको नया लगाना है, तभी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा, नहीं तो सॉल्व नहीं होगा। जितना बार भी आप नया किट लगा दीजिएगा तो देखिएगा फिर दोबारा आपका किट चिपक जाएगा। तो इसका प्रॉब्लम आखिर रहता कहाँ है, तो इस प्रॉब्लम को भी आप बहुत अच्छा से देख सकते हैं कि आखिर हो क्या रहा है। कॉन्ट्रैक्टर को आपको खोलना है और कॉन्ट्रैक्टर के अंदर में आपका दोनों तरफ दो गो स्प्रिंग दिया हुआ रहता है, तो नया वाला कॉन्ट्रैक्टर का स्प्रिंग के साथ जब पुराना वाला कॉन्ट्रैक्टर का स्प्रिंग को मैच कराइएगा तब आपके सामने में फॉल्ट आ जाएगा। अभी दोस्तों चार नंबर फॉल्ट, तो चार नंबर फॉल्ट हम लोगों को क्या है कि जब आपका जो कंट्रोल के लिए एमसीबी लगा हुआ रहता है तो कंट्रोल का एमसीबी आपका बार बार ट्रिप हो जा रहा है, चाहे आपका मेन होस्ट का हो, एलटी का हो या सीटी का हो या एक्जुलरी होस्ट का हो। जैसे ही इस कंट्रोल एमसीबी छः एम्पियर को उठा रहे हैं तुरंत आपका ट्रिप हो जा रहा है। तो क्या क्या आपको चेक करना है, तो इस जगह में दोस्तों मैं एक अलग टाइप का डायग्राम बनाया हूँ आप लोगों को समझाने के लिए, लेकिन आज इस वीडियो में मैं फॉल्ट के बारे में बता रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो में इसका कनेक्शन के बारे में ऑलरेडी आप लोगों को समझाऊंगा। तो जब आपका बार बार ये 6 एम्पियर वाला एमसीबी ट्रिप हो रहा है तो उस टाइम जो वाला पैनल में हो रहा है, एलटी में हो रहा है या सीटी में हो रहा है या एक्सिलरी होस्ट में हो रहा है, किसी पे भी हो रहा है, तो उस टाइम जो आपका पावर कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है तो एक फॉरवर्ड रिवर्स और एक फॉरवर्ड, दो गो पावर कॉन्ट्रैक्टर हो गया, और रेजिस्टेंस के लिए 3 कॉन्ट्रैक्टर हो गया, कोई कोई जगह में 5 भी कॉन्ट्रैक्टर रहता है। तो इस जगह में जो आपका कॉन्ट्रैक्टर लगा हुआ है रिवर्स का और फॉरवर्ड का, तो ये जो कॉन्ट्रैक्टर का कॉयल में ए वन और ए टू दो गो वायर रहता है, तो दोनों वायर को आपको खोलना है। खोलने के बाद बाल्ब होल्डर में चेक करना है कि हमारा बाल्ब होल्डर जल रहा है या नहीं जल रहा है, ठीक है। तो जिस टाइम आपका एमसीसीबी एक बार ऑन किए आपका ट्रिप हो गया, तो उसके बाद आप जब दोबारा ऑन कीजिएगा उससे पहले आप एक एक करके जितना सारा कॉन्ट्रैक्टर है, 5 गो रेजिस्टेंस का रहता है और 3 गो भी रहता है, 2 गो रिवर्स फॉरवर्ड के लिए रहता है, ठीक है। तो सबका वायर खोल दिए, एक एक वायर आपको खोलना है, चाहे आप न्यूट्रल वाला भी खोल सकते हैं या फेज वाला भी खोल सकते हैं। खोलने के बाद एमसीबी को आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद एक एक कॉन्ट्रैक्टर का वायर का तार लगाना है। अगर आप ए वन का खोल के रखे हैं तो पहले आप रिवर्स का लगा लिए, उसके बाद फॉरवर्ड का लगा लिए, फिर एक एक करके रेजिस्टेंस का लगा लिए। तो जब आप चाहे रिवर्स लगा रहे हैं या रेजिस्टेंस का लगा रहे हैं, जैसे ही आप वायर को लगाइएगा तो तुरंत देखिएगा आपका एमसीबी ट्रिप हो गया। तो उसी टाइम आपको समझना है कि जब हम रिवर्स वाला वायर लगाए तो उसी टाइम हमारा एमसीबी ट्रिप हो गया। इसका मतलब कि ये जो रिवर्स वाला पावर कॉन्ट्रैक्टर है चाहे फॉरवर्ड वाला पावर कॉन्ट्रैक्टर है, जो कॉन्ट्रैक्टर में लगाने के टाइम आपका एमसीबी ट्रिप होगा तो उसी कॉन्ट्रैक्टर का कॉयल आपका ख़राब हो गया है। और ये भी फॉल्ट देखिएगा बहुत कम आता है, बहुत कम। सीमेंस का कॉन्ट्रैक्टर में बहुत कम आता है, लेकिन बीसीएच का कॉन्ट्रैक्टर में कभी-कभी आता है, ठीक है। और एल एन टी का कॉन्ट्रैक्टर में आपको कभी ना कभी ज़रूर देखने के लिए मिला होगा। तो ये जो एक्सपीरियंस है, अगर आप मान लीजिए मोटा मोटी 10 साल से काम कर रहे हैं तो आज का जो जो फॉल्ट के बारे में मैं आप लोगों को बताया हूँ, जब आप बहुत सालों से काम कीजिएगा तभी ये सब फॉल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। आज कोई कंपनी में गए तुरंत आपको ये सब फॉल्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा। और ये सब फॉल्ट जब मिलता है तभी क्या होता है, हम लोगों को थोड़ा दिमाग में टेंशन भी हो जाता है और ठीक से हम लोग फॉल्ट को सॉल्व नहीं करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं इसी टाइप का कंटेंट बनाता रहता हूं और जितना हो सके मैं आप लोगों का हेल्प करता हूं। नमस्कार, जय हिंद।